Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये टेस्ट सीरीज UPPSC RO/ARO के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। इंपॉर्टेंट है सारे के सारे प्रश्न। इस टेस्ट सीरीज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टेस्ट। क्वेश्चन नंबर वन है, हाल ही में एशियाई खेल 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? भारत, इंडोनेशिया, चीन, जापान। हाल ही में एशियन गेम्स 2023 संपन्न हो गए हैं और ये संपन्न हुए हैं चीन में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। एशियाई खेल 2023 चीन के हांगझू में संपन्न हुए 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक। और इन एशियाई खेलों में कुल मिलाकर 45 देशों ने भाग लिया और इन सभी 45 में से जो शीर्ष स्थान पर देश रहा वही रहा जिस देश में आयोजित किए गए, यानी चीन में। चीन ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। भारत के परिदृश्य में देखें तो भारत पदक तालिका में चौथे स्थान पर है। ठीक है, यह है एशियाई खेल 2023। और इसके बाद हुए हैं अभी हाल ही में पैरा एशियाई खेल। इसमें सामान्य खिलाड़ी खेलते हैं, उसमें दिव्यांगजन खिलाड़ी खेलते हैं। तो पैरा एशियाई खेलों से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा है, क्योंकि एग्जामिनर को लगता है कि सामान्य वाले को सब याद कर लेते हैं लेकिन पैरा को छोड़ देते हैं बच्चे। तो पैरा पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा। दूसरा प्रश्न है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को कौन सी संस्था जारी करती है? विश्व बैंक, विश्व आर्थिक मंच, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। इसको जारी करती है विपो। ठीक है, डब्ल्यू आई पी ओ यानी वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, यानी विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। डी है इसका आंसर। देखिए, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है किसी अर्थव्यवस्था के नवाचार प्रदर्शन को मापने के लिए एक संदर्भ प्रदान करता है। कई देश अपने नवाचार पारिस्थितिक तंत्र का आकलन और सुधार करने और आर्थिक योजना में आवश्यक सुधार लाने के लिए जी आई आई यानी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स का उपयोग करते हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की वार्षिक रिलीज विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा की जाती है, यानी डब्ल्यू आई पी ओ के द्वारा। और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश है? स्विट्जरलैंड, वो भी लगातार बारह वर्षों से। तीसरा प्रश्न, हाल ही में संपन्न हुए पैरा एशियाई खेलों में भारत ने कुल कितने पदक पदक जीते? एक है एशियाई खेल, उसके बाद हुए पैरा एशियाई खेल, ये भी चीन में ही हुए हैं। और भारत ने कुल पदक जीते हैं इसमें 111, 111 में से 29 गोल्ड मेडल है। पैरा एथलीटों ने उनतीस स्वर्ण पदक, इकतीस रजत पदक और इक्यावन कांस्य पदक के साथ कुल मिलाकर 111 पदक जीते। इस चीज़ को याद रखिएगा। और यह पैरा एशियाई खेलों में भारत द्वारा जीता गया एक रिकॉर्ड प्रदर्शन है। इतने पदक नहीं जीते थे इन्होंने अभी तक।
बाकी भारत पदक तालिका में पाँचवें स्थान पर रहा और चीन पदक तालिका में प्रथम स्थान पर रहा। चीन एशियाई पैरा एशियाई खेलों में भी प्रथम स्थान पर है, पैरा एशियाई में भी प्रथम स्थान पर है, भारत उसमें चौथे पर है, इसमें पाँचवें पर है। और ये खेल कब से कब तक आयोजित हुए? ये खेल 22 अक्टूबर 2023 से 28 अक्टूबर 2023 तक चीन के होंगझाऊ में आयोजित किए गए। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके इन सभी टेस्ट की या फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Telegram ग्रुप को ज्वाइन करके। अब चौथा प्रश्न है, एशियाई पैरा गेम्स 2023 और भारत के पदक विजेता यह हैं खिलाड़ी, वो किस खेल से संबंधित होंगे उसके सामने लिखा है, इसको मैच कर दीजिए। और ये हैं आपके कूट। और इन चारों में एक चीज़ कॉमन इन चारों खिलाड़ियों में, इन सभी ने गोल्ड मेडल जीता पैरा एथलीट में। पैरा एशियाई खेलों में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, उनतीस स्वर्ण पदक जीते हैं खिलाड़ियों ने, उन उनतीस में से चार हैं। अवनी लेखरा से तो आपकी पुरानी पहचान होगी, शूटिंग से संबंधित है ये। बाकी प्रमोद भगत का संबंध बैडमिंटन से है और प्रणव सूरमा का एथलेटिक्स से और अंकुर धामा भी एथलेटिक्स से। तो ए का हो गया टू और बी का हो गया फोर, सी का हो गया थ्री और डी का हो गया वन। दो चार तीन एक इसका आंसर हो जाएगा सी। इसके अलावा और भी कोई मैच नहीं बनेगा। दो में एथलेटिक्स है, लेकिन एथलेटिक्स को लगा दोगे तो दूसरे मैच नहीं करेंगे। तो प्रमोद भगत खेलते हैं बैडमिंटन, गोल्ड मेडल जीता इन्होंने। अंकुर धामा एथलेटिक्स स्वर्ण पदक, ठीक है। अवनी लेखरा शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता, प्रणव सूरमा एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता क्लब थ्रो में। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा का आयोजन किया गया, कहाँ किया गया ये? ये किया गया उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश की करंट से रिलेट करता हुआ ये प्रश्न है। और उत्तर प्रदेश में कहाँ किया गया? ये किया गया गोंडा में। बी है इसका आंसर। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में देश का सबसे बड़ा कन्या पूजन समारोह किया गया, जिसका नाम है शक्ति वंदन। नंबर सिक्स पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश सरकार की सीएम ग्रिड योजना निम्नलिखित में से किस से संबंधित है? राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों तक इंटरनेट की उपलब्धता, राज्य की सड़कों को और बेहतर बनाना, राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा कृत्रिम झीलों का निर्माण, राज्य के सूखा प्रभावित क्षेत्रों में निःशुल्क सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराना। सीएम ग्रिड योजना ये संबंधित है राज्य की सड़कों को और बेहतर बनाना। बी। देखिए, यूपी की योगी सरकार राज्य के शहरों की सड़कों को और बेहतर करने के लिए मुख्यमंत्री ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट शहरी योजना, शॉर्ट में है सीएम ग्रिड योजना शुरू करने जा रही है। और वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में 500 करोड़ रुपए इस योजना पर खर्च किए जाएँगे। तो किस से संबंधित हो गई है? सड़कों में सुधार।
अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन किया है। कहाँ किया है? कहाँ खेले जाएँगे ये? गोवा में। सी है, बी है इसका आंसर। नेशनल गेम्स, देखिए प्रधानमंत्री ने गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन किया। राष्ट्रीय खेल भारत की असाधारण शक्ति खेल का उत्सव है और राष्ट्रीय खेलों का आयोजन 26 अक्टूबर से 9 नवंबर तक होगा 2023 तक, और इसमें देश भर से 10,000 से ज़्यादा एथलीट हिस्सा लेंगे। ये खिलाड़ी 28 स्थानों पर 43 खेलों में प्रतिस्पर्धा करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। हाल ही में देश के पहले पूर्ण महिला पुलिस स्टेशन ने 50 वर्ष पूरे कर लिए हैं। आपको बताना है कि ये जो पुलिस स्टेशन है वो किस राज्य में स्थित है? गोवा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या केरल? यह है केरल में। सी है इसका आंसर। देखिए केरल के कोझिकोड में देश के पहले महिला पुलिस स्टेशन में 10 दिनों से जश्न मनाया जा रहा है। क्यों? क्योंकि इस पुलिस स्टेशन का उद्घाटन जब से हुआ था तब से अभी तक 50 साल पूरे कर लिए हैं और इसका उद्घाटन किया था 50 साल पहले पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने। इसके बाद सीएम ने स्टेशन की पहली सब इंस्पेक्टर एम पद्मिनी अम्मा को उद्घाटन रजिस्टर पर हस्ताक्षर करने के लिए पेन दिया था। अब इसे 50 वर्ष पूरे हो चुके हैं। वंदे भारत का नाम आपने सुना होगा। सेमी हाई स्पीड ट्रेन है भारत की। इसको चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट का नाम बता दीजिए, कौन है इनमें से? गीता गोपीनाथ, शालिजा धामी, अवनी लेखरा, सुरेखा यादव। अवनी लेखरा से तो आपका साक्षात ऊपर वाले प्रश्न में हो चुका है। पैरा एथलीट हैं ये, ठीक है, पैरा खिलाड़ी हैं और एथलीट नहीं है, मतलब ये शतरंज, सॉरी शूटिंग, शूटिंग से संबंध है इनका। सुरेखा यादव इसका आंसर हो जाएगा, ये है इसका आंसर। देखिए एशिया की पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव के नाम एक और उपलब्धि जुड़ गई है। क्या है वो उपलब्धि? हाल ही में इन्होंने जो है semi high speed train Vande Bharat express को चलाया है, ठीक है, उसको चलाने वाली भारत की पहली महिला लोको पायलट बन गई है ये। बाकी एक ऑप्शन अभी लिख रहा था उस वो हो गया है। और शालिजा धामी अगर पूछ ले तो भारतीय वायु सेवा में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी हैं शालिजा धामी। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? Kozhikode railway station, Charbagh railway station, Gorakhpur railway station, Hubli railway station. Kozhikode railway station नहीं है, चारबाग रेलवे स्टेशन नहीं है, गोरखपुर रेलवे स्टेशन का भी था, लेकिन अभी जो उत्तर है वो है हुबली रेलवे स्टेशन। कहाँ पर है ये? कर्नाटक में। विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? हुबली रेलवे स्टेशन, कर्नाटक का। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। सौ प्रतिशत विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है?
Haryana, option number D. देखिए, मार्च 2023 में भारतीय रेलवे ने हरियाणा राज्य के रेलवे नेटवर्क को पूरी तरह से विद्युतीकरण कर दिया, जिससे यह देश का पहला राज्य बन गया जिसने अपने रेलवे नेटवर्क को 100 प्रतिशत विद्युतीकरण हासिल किया है। बारहवां प्रश्न है, स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला पहला राज्य है कौन सा है? गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, गोवा। स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला पहला राज्य यह है राजस्थान, ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। सीएम अशोक गहलोत ने घोषणा करते हुए बताया कि राइट टू हेल्थ लागू करने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान बन गया है। उन्होंने कहा, राइट टू हेल्थ पर सरकार और डॉक्टर्स के बीच सहमति बन गई है। तो राजस्थान का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला हाई कोर्ट कौन सा है? वैसे तो जितने भी स्टेट हैं, स्टेट में जितने भी हाई कोर्ट हैं, जिस जिसमें भी हैं, जो हाई कोर्ट की जो भाषा है, जो वहाँ का कार्य होता है वो अंग्रेजी भाषा में होता है। यहाँ क्षेत्रीय भाषा की बात हो रही है तो दिल्ली में वैसे भी सरकारी कामकाज की भाषा अंग्रेजी है, प्रयागराज में यानी उत्तर प्रदेश में हिंदी में काम होता है, केरल हाई कोर्ट में, नैनीताल हाई कोर्ट में, मतलब क्षेत्रीय भाषा की बात हो रही है। यहाँ की क्या पहाड़ी हो सकती है और केरल में मलयालम हो सकती है। तो क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला भारत का जो पहला हाई कोर्ट बना है वो है केरल हाई कोर्ट, यानी बी है इसका आंसर। केरल हाई कोर्ट ने अपने हाल के दो फैसलों को मलयालम में प्रकाशित किया है, ठीक है, जो कि वहाँ की, वहाँ पर एक क्षेत्रीय भाषा है। और केरल हाई कोर्ट अपने फैसलों को क्षेत्रीय भाषा में प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट बन गया। और जनवरी में चीफ जस्टिस एस मणिकुमार और जस्टिस साजी पी चाली की एक पीठ द्वारा निर्णय, पारित निर्णय जो है मलयालम में हाई कोर्ट की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया गया। तो केरल हाई कोर्ट का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर अजय, निम्नलिखित में से कोई एक कथन जो है वो सही नहीं है, उसकी पहचान करनी है। ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला नगर निकाय इंदौर। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा तैरता हुआ, उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट चंडीगढ़ में। देश का पहला हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल उत्तराखंड में। नोरोवायरस का नोरोवायरस का संक्रमण का पहला मामला सामने आया तमिलनाडु में। नोरोवायरस के संक्रमण का पहला मामला सामने आया तमिलनाडु में। देखिए, ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला नगर निकाय इंदौर, मध्य प्रदेश का इंदौर है, ठीक है ये। उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर प्लांट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चंडीगढ़ में ये भी ठीक है। देश का पहला हरित ऊर्जा आधारित सोलर पैनल उत्तराखंड में, ये भी ठीक है। नोरोवायरस के संक्रमण का पहला मामला जो सामने आया था वो आया था केरल में, ठीक है, तो गलत है डी।
देखिए, केरल में नोरोवायरस का पहला मामला नवंबर 2021 में सामने आया था। तब वायनाड में एक वेटनरी कॉलेज के तेरह छात्र इस वायरस से संक्रमित मिले थे। उल्टियाँ और दस्त इस वायरस के मुख्य लक्षण हैं और नोरा वायरस नोरो वायरस से कोई भी व्यक्ति अपने जीवन काल में कई बार संक्रमित हो सकता है, इस चीज़ को भी याद रखिएगा। पंद्रहवा प्रश्न है, धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? देखिए, भारत में तो आय का स्रोत है ये, भारत में तो प्रतिबंध इसमें पता नहीं कब लगेगा लगेगा या नहीं। चीन पे नहीं है, ऑस्ट्रेलिया पे नहीं है, इसका उत्तर है न्यूजीलैंड, ये है इसका आंसर। न्यूजीलैंड सरकार ने धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने के लिए दुनिया का पहला तंबाकू कानून पारित किया है और अब वहां के युवा सिगरेट नहीं पी सकते। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारत का पहला गोल्ड एटीएम कहाँ लगाया गया? सोने के सिक्के निकलेंगे इससे। कर्नाटक में नहीं लगाया गया है तो बेंगलुरु को हटा दीजिए, गुजरात में नहीं है तो गांधीनगर को हटा दीजिए, केरल में नहीं है तो कोच्चि को हटा दीजिए, ये लगाया गया है हैदराबाद में। देखिए, हैदराबाद स्थित startup open cube technologies private limited के तकनीकी समर्थन से गोल्ड सिक्का ने बेगमपेट में अपना पहला गोल्ड एटीएम लगाया है और यह भारत का पहला गोल्ड एटीएम और दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम है। इस एटीएम के जरिए 0.5 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक के सोने के सिक्के निकाले जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 पर आ जाइए। लोकायुक्त विधेयक 2023 पारित करने वाला देश का पहला राज्य है। लोकायुक्त विधेयक या अधिनियम 2023 पारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? Maharashtra, option number B. देखिए, महाराष्ट्र लोकायुक्त अधिनियम 2023 पारित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। महाराष्ट्र का नाम याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 पर आ जाइए। अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है भारत का? अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर। तमिलनाडु ने तमिलनाडु प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा करने के साथ साथ उन्हें पुनर्स्थापित करने के लिए अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है, तो डी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कोई एक कथन सही नहीं होगा इन चार में से, चार में से तीन सही होंगे, एक इनकरेक्ट होगा, उसी को पहचानना है कौन सा है वो। देखिए, जियो फाइव जी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात। दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र है टशीगंग हिमाचल प्रदेश। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई चेन्नई से बंगलुरु तक। और नगर पालिका बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला शहर गोंडा। बताइए।
जियो फाइव जी सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात। दुनिया का सबसे ऊँचा मतदान केंद्र टशीगंग हिमाचल प्रदेश, ठीक है। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई चेन्नई से बेंगलुरु तक। और नगर पालिका बॉन्ड जारी करने वाला भारत का जो पहला शहर है वो गोंडा नहीं है, वो है गुजरात का बड़ोदरा। डी है इसका आंसर, यानी इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हुआ? डी वाला। देखिए नगर पालिका बॉन्ड जारी करने वाला भारत का जो पहला शहर है वो है गुजरात का बड़ोदरा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर। वर्तमान में सौ प्रतिशत हर घर जल घोषित राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, बिहार। सौ प्रतिशत हर घर जल घोषित राज्य है कौन सा? यह है गुजरात, ऑप्शन नंबर सी। पहला नहीं पूछ रहा है, याद रखिएगा, वर्तमान लेकर पूछ रहा है कोट करके। तो गुजरात ने हर घर नल से जल की उपलब्धता हासिल की है, तो गुजरात है इसका आंसर। बाकी गोवा अक्टूबर 2020 में 100 प्रतिशत नल के पानी के कनेक्शन के साथ भारत का पहला हर घर जल राज्य बना था, इस चीज़ को भी याद रखिएगा, ठीक है। और वर्तमान में गुजरात है। तो ट्वेंटी प्रश्न थे करंट के इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस कर सकते हो आप एक से दो बार, पूछे जाने की संभावना बहुत है। धन्यवाद।